आजकल पाकिस्तान और हिंदुस्तान में सारे यूट्यूबर्स और उनके जो क्रिकेट एक्सपर्ट्स हैं उनके लिए एक Babar Azam ना मुद्दा बन गया है। पीएसएल चल रहा है लेकिन Babar Azam के strike rate पर बात हो रही है, कोई तुक ही नहीं बनता है। Babar Azam Peshawar Zalmi को लीड कर रहे हैं, ना कि पाकिस्तान क्रिकेट को इस समय लीड कर रहे हैं। और आप उनके strike rate पर तभी बात करेंगे जब पाकिस्तान की टीम जो है मुकाबला हार रही होगी, जबकि पाकिस्तान की टीम का टी ट्वेंटी में प्रदर्शन इतना शानदार है कि क्या ही बोले। मतलब आप एशिया कप के फाइनल तक पहुंचे, आप टी ट्वेंटी विश्व कप के फाइनल तक पहुंचे। बाबर का दोनों टूर्नामेंट खराब गया लेकिन बतौर कप्तान वो हिट हुए। अब बतौर बल्लेबाज आपको पेशावर ज़ल्मी के लिए वो खेल रहे हैं, वहां पर उन्होंने दो पचासे लगाए हैं, अड़सठ रन की पारी खेली, पचहत्तर रन की पारी खेली, लेकिन उनकी टीम जीत रही है। तो ये मुद्दा तो कहीं ना कहीं बेबुनियादी हो जाता है, बेकारी हो जाता है। लेकिन फिर भी चूंकि आपको टीआरपीज बढ़ाने हैं, चूंकि आपको व्यूज लेने हैं, चूंकि आपको इंडिया से सब्सक्राइबर लेने हैं, तो इसी वजह से जो है आपने जो है तनकीद करने हैं Babar Azam पे, तो ये तो फैशन बन गया। और जिस ब्रांड के बारे में बात कर रहे थे ना shahid Afridi, brand यही होता है, ब्रांड वही होता है जिसके बारे में हर रोज चर्चा होती है। आज हर कोई पीएसएल की बात नहीं करता है, इस्लामाबाद यूनाइटेड, कराची किंग्स, बाकी जितनी भी टीमें, मुल्तान सुल्तान, उनका प्रदर्शन कैसा रहा, उनके खिलाड़ी कैसा खेल रहे, नहीं, हर कोई टीवी डिबेट पर एक ही बात कर रहा है, Babar Azam का strike rate, Babar Azam का strike rate, Babar Azam को मैच फिनिश करना चाहिए। अरे भाई ओपनर बल्लेबाज क्या मैच फिनिश करे, कौन ओपनर बल्लेबाज जाके मैच फिनिश करता है? फिर भी बाबर के रिकॉर्ड शानदार है उसमें, है ना। टोटल 21 प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड इन्होंने जीता है, 10 में मैच फिनिश करके ये बंदा आया हुआ इंटरनेशनल क्रिकेट में। तो ये जो आपसी दुश्मनी और पर्सनल अटैक एंड ये जो शाहीन शाह अफरीदी को कप्तान, अपने दामाद को जो कप्तान बनाना चाह रहे हैं ना shahid Afridi, मेरे ख्याल से वो होने वाला नहीं है, क्योंकि एजेंडा साफ क्लियर हो जाता है। और shahid Afridi भी इतने ज़्यादा दूध के धुले हुए नहीं थे, इतने बड़े आप, आप खुद इतने बड़े स्ट्राइकर थे, आप कितने दफ़ा जो है मैच फिनिश करके आए थे। बाबर तो फिर भी मैच फिनिश करके रन्स भी उन्होंने बनाए हुए हैं और अपनी टीम को मैचेज भी जिताया हुआ है। तो मैं वही बोलूँ ना, Babar Azam पे जो लोग तनकीद करते हैं, इमामुल हक बोल रहे थे यार, इमामुल हक खुद मैच फिनिश नहीं करना जानता है, उनका strike rate खुद गिरा हुआ रहता है, इसी वजह से पीएसएल से बाहर है। तो कोई भी उठा के बोल देता है, और ब्रांड की ये बात होती है कि कोई भी बोल सकता है किसी के भी बारे में। बाबर के लिए अच्छा है ये, ये अच्छा है क्योंकि जितनी उनकी बातें होंगी इंटरनेशनल क्रिकेट में वो उतना ही ज़्यादा ग्रो करेंगे। तो shahid Afridi इमामुल हक को जो है ना thank you बोलना चाहिए सभी Babar Azam के फैंस को। वो ना हो तो Babar Azam का नाम कैसे होगा। धन्यवाद।